नमस्कार दोस्तों, आप सभी का lawsikho के न्यूज़ इन फ्लैश में। चलिए आज की पहली खबर देखते हैं। DAC ने AK two AK two zero three को अप्रूव कर दिया है Russia के साथ डील के लिए। तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने यहाँ पर जो कि चेयरमैनशिप में हो रही थी राजनाथ सिंह के, जो कि हमारे देश के डिफेंस मिनिस्ट्री है, उन्होंने एक लॉन्ग पेंडिंग डील जो थी यहाँ पर AK-203 assault rifles की उसे अप्रूव कर दिया है, इसके मैन्युफैक्चरिंग को अप्रूव कर दिया है, जो कि six point seven seventy one lakh AK-203 assault rifles बननी है। तो यहाँ पर रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन जो है, इनकी भारत यात्रा होने वाली है अगले महीने, उससे ही पहले ये निर्णय लिया गया है। तो यहाँ पर जो इनकी मीटिंग है इंडिया Russia एनुअल समिट जो है ये दिसंबर 6 से होगी और साथ ही साथ यहाँ पे 2+2 मिनिस्ट्रियल डायलॉग भी होगी। उसके साथ मैं आपको बता दूं कि दोनों जो कंट्रीज हैं इनके बीच में इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट हुआ है फरवरी 2019 में। इसके चलते हुए एक जॉइंट वेंचर बनेगा, Indo Russian rifle private limited IRRPL बनेगी कोरवा उत्तर प्रदेश में, और यही कंपनी जो है ये AK-203 assault rifles तैयार करेंगी। ये जो जीवी है ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड और, और साथ ही साथ रोजोबॉर्न एक्सपोर्ट और कालाशिनवो के साथ में हुआ है, जो कि Russia के तरफ से है। चलिए अगली खबर देखते हैं। रेलवे ने Bharat Gaurav scheme को अनाउंस किया है। अब ये Bharat Gaurav scheme क्या है, जिस प्रकार से आपने अभी अभी सुना होगा कि रामायण एक्सप्रेस जो है वो रेलवे के द्वारा चलाई जाएंगी, उसी प्रकार से यहाँ पर टूरिज्म के लिए, खासकर टूरिज्म को बूस्ट करने के लिए यहाँ पर अलग-अलग सेगमेंट्स में या अलग-अलग ऐसे ही पर्टिकुलर यात्राओं के लिए ट्रेन रेलवे के साथ में चलाई जाएंगी, जो कि different theme based tourist circuit trains होगी। यहाँ पर आपको बता दूं कि अभी तक जो Railways है ये पैसेंजर सेगमेंट और गुड्स सेगमेंट में काम करती है। अब यहाँ पर Bharat Gaurav ट्रेन चला के टूरिज्म सेगमेंट में भी इंडियन Railways आना चाहती है। यहाँ पर आपको बता दूं कि जो सर्विस प्रोवाइडर होंगे ये इंडिविजुअल हो सकते हैं, company, society, trust, joint venture या कंसोर्टियम भी हो सकता है, जो कि थीम और सर्किट्स अपने अपने आप से अपने हिसाब से तैयार करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए गुरु कृपा ट्रेन चल सकती है, जो कि सिख कल्चर को, अ, के जो विभिन्न तीर्थ स्थान हैं उनको कनेक्ट करती हो, या रामायण एक्सप्रेस चल सकती है जो कि लॉर्ड शिवा, अ, लॉर्ड राम जो है उनसे जुड़ी हुई जो स्थान है उनकी यात्राएं आपको करवा सकती है। चलिए अगली खबर जो है ये है FIH international hockey federation के जूनियर वर्ल्ड कप के बारे में। तो मेंस जूनियर वर्ल्ड कप जो है वो इस वर्ष भुवनेश्वर में हो रहा है। ये जूनियर वर्ल्ड कप 2021 नवंबर 24 से शुरू होकर दिसंबर 5 तक चलेगा। आपको बता दूं कि FIH world cup जो है इसे स्पॉन्सर किया जा रहा है उड़ीसा स्पोर्ट्स के द्वारा, अर्थात उड़ीसा सरकार के द्वारा ये इसकी प्राइमरी स्पॉन्सर होगी। इससे पहले उड़ीसा स्पोर्ट्स जो है वो वर्ल्ड कप 2018।
सीनियर वर्ल्ड कप जो 2018 में हुआ था उसे, साथ ही साथ FIH वर्ल्ड लीग 2017 और चैंपियंस ट्रॉफी 2014 को भी स्पॉन्सर कर चुका है। आपको बता दूं कि 16 टीम्स होगी जो कि यहाँ पर इस ट्रॉफी में कॉम्पिट, इस टूर्नामेंट में कॉम्पीट करेंगी आपस में। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण चीज़ इसमें यह है कि कोविड नाइन्टीन को देखते हुए यहाँ पर इंटरनेशनल ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस को देखते हुए यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड ने अपनी टीम्स को विड्रॉ कर दिया था और इनकी जगह पर अब यूनाइटेड स्टेट्स, कनाडा और पोलैंड खेल रही है। अगली खबर है बांग्लादेश से। बांग्लादेश की साइंटिस्ट फरहाना सुल्ताना, ये बांग्लादेशी साइंटिस्ट ने यहाँ पर एक काफ़ी अद्भुत खोज करी। इन्होंने एक ऐसी मशीन बनाई है जो कि Jute cellulose से sanitary pads बना सकती है, जो कि एक सस्टेनेबल मेंस्ट्रुअल हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होगी। फरहाना सुल्ताना ने यहाँ पर ग्रैंड प्राइज जीता है fourth annual innovation pitch competition में, जो कि American society for tropical medicine and hygiene के लिए हुई थी और यहाँ पर इनकी मशीन के लिए, इनके आविष्कार के लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया गया। आपको बता दूं कि अभी तक अगर हम देखें तो ऐसी कोई भी मशीन अवेलेबल नहीं है जो कि Jute cellulose से sanitary pads बनाते हैं। अगली खबर है आंध्र प्रदेश से। तो Andhra Pradesh Legislative Council ने यहाँ पर थ्री Capitals का एक जो प्रपोजल वाला बिल था इसे सक्सेसफुली रिपील कर दिया है। इस बिल का ना, इस बिल का अगर अ, हम इतिहास देखें तो काफ़ी लंबे समय से चल रहा था, जब से आंध्र प्रदेश अपने आप में एक नया स्टेट बना था तेलंगाना से अलग होके। तो यहाँ पर, यहाँ पर तीन कैपिटल प्रपोज किए गए थे, तो इन्हीं तीन कैपिटल को प्रपोज करने वाला जो बिल है उसे रिपील कर दिया गया है। अब ये क्लियर नहीं है कि जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वाईएसआर कांग्रेस की, ये वापस से तीन कैपिटल वाला बिल लाती है या अमरावती को ही सोल कैपिटल यहाँ पे बनाए रखती है। इसको लेकर अभी जो क्लैरिफिकेशन है ये नियर फ्यूचर में मिलेगा। तो चलिए आज का न्यूज़ इन फ्लैश हमारा यही समाप्त होता है। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you, stay tuned to lawsikho.